बल्कुल तपे साहिब आसार ये बताते थी कि उसको बरी महारत से चलाया जाता था पाई लेट की तरह और उसको बहुत बार स्कूल के बच्चों ने भी चलाया बगेर लाई सुनके कुछ बई नहीं कि ऐसा भी दुआ हो के तका लगाते लगाते बची खुद ही फिर पहुंचते हूं बहरहाल बस आफिर बस थी बेबस हर्गस नहीं थी देर से ही सी फिर फोहुंचा कर ही दम लेती थी दम आफिर की तरह इतना दम लेने से वो दमे की मरीज हो गए हो तो कुछ हज़ब भी नहीं उसकी खुँखु खां खां और अंगराई की तरह गेर बगलने से तो यही पता चलता था जहां से वो गुजरती थी अपने होने का इसास जरूर करवाती थी यह अजास था उसकी गुसनावर्दी का कि जहां भी यह दास्ता चोड़ाई यानि वो जहां खड़ी हुती थी वहां गरेस और डीजल के लिशान जरूर मोई है सब्ट करती थी कि अपनी इन्हीं खुससियात के बाईस वो बहुत खो़दार थी यहीं वज़र है कि वो अपनी मर्जी की मालिक थी कोई他वि युद्र पर नहीं चला सकता था पहरहाल वो जो भी थी, हमारी थी, हमारी अत्मी थी, हमारी बस थी वो, जसके बगर हमारे इसकोल की आदें कैसे मुकमल दो सकती है, ये BBC London हंटिस नहीं है